नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका सितारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ श्वेता शर्मा। दर्शकों, इस कार्यक्रम में हम आपको रोज बताते हैं कि कैसे बीतेगा आपका आज का दिन और आज के विषय के बारे में हम जानेंगे। और मेरे साथ Studio में मौजूद हैं Acharya Kamlesh Mishra जी, संस्थापक वैदिक गणात। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो चलिए पहले कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। तो navgrah की शांति के लिए क्या कुछ करना है वो उपाय हम पंडित जी से जानेंगे, आखिरकार क्या है वो सब जानेंगे। लेकिन सबसे पहले शुरुआत पंडित जी से जान लेते हैं आज के पंचांग की।
जी, INH के दर्शकों को सुबह की राम राम। आप सबका दिन शुभ और मंगलमय हो, यह हमारी शुभकामना है। और आज है 6 जून 2024 और आज का दिन है गुरुवार। आज का नक्षत्र है रोहिणी। आज ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है और आज का राहु काल है 2 बजे से पौने चार बजे तक।
जी, तो आज का नक्षत्र रोहिणी है, ये पंडित जी ने जानकारी दी। आज का पंचांग क्या कुछ कह रहा है। और पंडित जी, अब हम अपने विषय के उसमें चलते हैं, क्योंकि आज का हमारा विषय है Navgrah Shanti. तो सबसे पहले तो ये बताइए कि navgrah यानी नौ ग्रह, और जब किसी Kundali में होते हैं तो कहीं ना कहीं व्यक्ति या तो परेशानी भरा होता है या फिर पावरफुल भी हो जाता है। तो सबसे पहले शुरुआत कौन से ग्रह से आप करना चाहेंगे?
जी, navgrah में शांति के लिए आज हम लोगों ने समिधा का विषय चुना है कि नवग्रहों की शांति हम किस समिधा यानी लकड़ी का हवन करके और क्या लाभ ले सकते हैं। तो सूर्य ग्रह की शांति के लिए, चूंकि सूर्य ग्रह सभी ग्रहों के बॉस हैं, मालिक हैं, स्वामी हैं, तो navgrah shanti के लिए, सूर्य की शांति के लिए हम आक यानी मंदार, मंदार की लकड़ी से हवन करने से हमें आरोग्यता की प्राप्ति होती है, विशेष है, और हमें अच्छे कर्म करने का लाभ मिलता है। और कई लोगों को जो ये शिकायत रहती है कि मुझे, मैं बहुत मेहनत करता हूँ, मुझे लाभ नहीं मिलता, तो आग की लकड़ी से, मंदार की लकड़ी से सूर्य की शांति करें तो अवश्य ही आपको इसका लाभ मिलेगा। चंद्र की लकड़ी के लिए है हम पलाश का प्रयोग करते हैं, पलाश की समिधा का उपयोग करते हैं। इससे हमें मन की भी शांति मिलती है और हमारी जो कामनाएं हैं, जो हम लोग प्लानिंग करते हैं, उसकी अवश्य पूर्ति होती है। मंगल की लकड़ी से धन की प्राप्ति होती है। बुध की लकड़ी, मंगल की लकड़ी खैर है और बुध की लकड़ी है अपामार्ग यानी चिचिड़ा। इसके हवन करने से हमें यथेष्ट हमारे जो इष्ट हैं उनकी कृपा प्राप्त होती है, भगवान का सीधे आशीर्वाद फलता है। गुरु की लकड़ी से हवन करने से हमारे जीवन में सब प्रकार का यश, कीर्ति, विजय, वैभव, पुत्र, कलत्र, ज्ञान सब कुछ प्राप्त होता है। शुक्र की लकड़ी है औदुम्बर, गुरु की लकड़ी पीपल है, समिधा पीपल है, और शुक्र की लकड़ी है औदुम्बर यानी उम्बर। इसके लकड़ी से हवन करने से हमें विशेष रूप से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है और भौतिक साधनों की प्राप्ति होती है। शनि की लकड़ी है समी, और समी की लकड़ी का हवन करने से हमारे दरिद्र दूर होते हैं, रोग, दोष, दुख, दारिद्र, ऋण, इन सब चीजों से हमें मुक्ति मिलती है। राहु की लकड़ी के लिए है दूर्वा, जिससे हमारी प्रकृति, प्राकृतिक वातावरण शुद्ध होता है और विशेष रूप से और हमारी बुद्धि तीव्र होती है। केतु की लकड़ी से सब प्रकार की सुख, शांति और समृद्धि मिलती है। केतु के लिए है कुश यानी दर्भ, जो हम लोग पूजा में कुश का संकल्प इत्यादि लेते हैं, वह समिधा। इस प्रकार से navgrah लकड़ी का हवन करने से हमें ये लाभ मिलता है।
बिल्कुल, तो पंडित जी ने बताया navgrah की शांति के लिए आपको कौन-कौन सी समिधा यानी जो लकड़ियां होती हैं उसका इस्तेमाल करना है। एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर देती हूँ। सूर्य के लिए भंडार की लकड़ी जो है उसका उपयोग आप कर सकते हैं। चंद्र के लिए पलाश की समिधा यानी उसकी लकड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं हवन में। मंगल के लिए खैर की लकड़ी का इस्तेमाल करना है। बुध के लिए चिचड़ा, गुरु के लिए यश कीर्ति और शुक्र के लिए ओडुम्बुर। तो शनि के लिए शमी की लकड़ी, तो वहीं राहु के लिए दुर्बा, केतु के लिए कुश। ये तमाम वो लकड़ियां हैं, समिधा हैं जिनका इस्तेमाल करके आप हवन कर सकते हैं। लेकिन अब पंडित जी ये बताइए कि लोगों के पास आज की जो जनरेशन है उसमें टाइम नहीं होता, तो ऐसे में हवन करने के लिए क्या होना चाहिए? ये जो समिधा है वो कहाँ से मिलेगी, कैसे लाई जा सकती है और फिर घर में किस तरह से हवन कुंड बनाना होगा, उसमें इनका इस्तेमाल करना होगा?
जी, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है और आज हम लोगों ने ये विषय इसलिए लिया है क्योंकि अब navgrah की जो समिधा है, सभी समिधा एक साथ मिलना बहुत मुश्किल होता है और हम लोग जो हैं इस पर ध्यान नहीं देते। और आजकल मार्केट में ज़्यादातर नकली लकड़ियां उपलब्ध हैं। लोग हमारी भावनाओं से, हमारे संस्कार से खिलवाड़ कर रहे हैं। पूजा की जितनी सामग्रियां मिलती हैं लगभग 75% सामग्री नकली होते हैं। इसमें शासन प्रशासन का भी कोई विशेष ध्यान नहीं होता है, इसीलिए कुछ लोग इसका जम करके दोहन कर रहे हैं और हमारे संस्कृति संस्कार को बिगाड़ रहे हैं और इसीलिए लोगों को पूजा का फल नहीं मिलता। तो सबसे पहले यह है कि अब आप सजग होइए और प्रकृति की रक्षा के लिए जो हम लोग पहले से कहते आए, हमारा वेद का ही मतलब है, हमारे संस्थान को उद्देश्य भी है वैदिक घनाद का कि हम प्रकृति के संरक्षण और संवर्धन के लिए हम वृक्ष लगाएं। देखिए, हम पीपल का वृक्ष लगाएं और लगाते हैं, पीपल सामान्य आपको मिल जाता है, लेकिन हम एक पीपल अपने पेड़, अपने जीवन में एक पेड़ पीपल का अवश्य लगाएं। तो ये navgrah की समिधा आप तैयार करिए। इससे क्या होगा, आपके चारों तरफ यदि हवन आप नहीं करते हैं और इस वृक्ष के समीप जाते हैं तो भी आपको उतनी ही शांति मिलेगी जितना कि हवन करने से। और अब जब आप इसको लगाएंगे तो आपको शुद्ध और ओरिजिनल समिधा प्राप्त होगी जब भी यज्ञ करेंगे। कई बार लोग इतना पैसा खर्च करने के बाद अगर पूरा पूजा का फल नहीं मिलता तो उसका एकमात्र कारण है कि सामग्री आपकी शुद्ध और यथार्थ ओरिजिनल नहीं है। जी
जी, तो पंडित जी आपने ये बताया कि वृक्ष लगाना है और कल ही पर्यावरण दिवस भी था, विश्व पर्यावरण दिवस, तो ऐसे में एक संदेश देने की भी आप कोशिश कर लें। लेकिन हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे सूर्यदेव की आराधना से।
जी।
आपने अभी कहा कि सूर्यदेव की अगर आराधना की जाए, हवन किया जाए तो सुख, वैराग्य और आरोग्यता मिलती है और जो रोग होते हैं शरीर के वो नाश हो जाते हैं और एक तरह से यश कीर्ति भी बढ़ती है। उनके लिए क्या है, जैसे सूर्य देवता को जल चढ़ाया वो महत्वपूर्ण है या हवन किया वो महत्वपूर्ण है?
आ, तीन चार चीजें हैं सूर्य के लिए। सबसे पहले है कि आप अपने कर्म को सुधार लें, यानी वॉच करें कि हम में कमी क्या है, पहला। दूसरा है हर हाल में पिता का आशीर्वाद लें, पिता की सेवा करें, दूसरा। तीसरा है वृक्ष लगाएं और पौधों का रोपण करें, तीसरा। चौथा है सूर्य को जल दें। पांचवा है गायत्री का जप करें, विशेषकर पुरुष वर्ग के लिए है। और पांचवा है सूर्य को अर्घ्य दे करके और सूर्य देवाय नमः नाम मंत्र का जप करें। छठवां है आचार्य और वैदिक विद्वानों के द्वारा अपने घर में अपने शक्ति और सामर्थ्य के अनुसार यज्ञ कराएं। ये पांच छह प्रकार सामान्य रूप से हैं जो सूर्य की आराधना से जुड़े हुए हैं। इनमें से आप कुछ भी करेंगे सीधे सूर्य आराधना से जुड़ जाएगी आपका व्यवहार।
जी, तो सूर्य आराधना से सीधे आप जुड़ जाएंगे। पिता की अवहेलना मत करें, यानी पिता की आज्ञा का पालन करें। दूसरा पंडित जी ने बताया कि वृक्षारोपण कर सकते हैं या फिर सूर्य देव को अर्घ दे दें, ये सबसे सरल छोटा सा उपाय है। दूसरा, अब हम चंद्रदेव की आराधना का आपसे करना चाहेंगे। चंद्रदेव के लिए कहा जाता है कि पूर्णिमा का जब वक्त हो या तो अर्घ दे दें चंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए, क्योंकि मन को या मानसिक रूप से जो कमजोर होते हैं, कई बार अपने मन में बहुत सारी चीजें ऐसे चलती होती हैं कि कहा जाता है कि आपका चंद्र जो है वो कमजोर है, इस वजह से होता है। पलाश का आपने जिक्र किया कि पलाश की लकड़ियों का हवन किया जाए, समिधा का। पलाश वही जो वृक्ष होता है उससे भी वो जो लकड़ियां मिलती है उससे भी किया जा सकता है, या क्या होगा?
जी, पलाश का नेचुरल है, वृक्ष होता है और उसकी समिधा का हमें हवन करने से हमें जो ऑक्सीजन की प्राप्ति होती है, जब आप घी मिला करके और समिधा का हवन करते हैं तो कई गुना हमारे यज्ञ में कई गुना ऑक्सीजन की प्राप्ति होती है। हम जितना ऑक्सीजन लेते हैं, एक बार अगर हम हवन कर दें तो हजारों गुना हम ऑक्सीजन रिजर्व कर लेते हैं। तो चंद्रमा मनुष्यो जातश्चक्षो हो सूर्यो अजायत है, सूर्य हमारी आंखों का कारक है तो चंद्रमा हमारी बॉडी में मन का कारक है। और मन की शांति के लिए जब कहते हैं मन चंगा तो कठौती में गंगा, मन को प्रसन्न रखिए, पॉजिटिव रखिए, हमेशा बड़ा सोचिए, बड़ा विचार रखिए, बड़ी भावना रखिए, उदार भाव रखिए और मन की शांति के लिए शिव उपासना करिए, बहुत लाभ होगा। मन में निगेटिविटी आने ही मत दीजिए, ये भी पूजा है, बहुत बड़ा लाभ होगा। मानसिक रूप से किसी को पीड़ा ना दें, सजग रहें, बहुत लाभ होगा। चंदन लगाएं, इससे बहुत लाभ होगा। पूर्णिमा का व्रत रखें, बहुत लाभ होगा। और पूर्णिमा को अर्घ्य दें, बहुत लाभ होगा। दूध से बनी हुई चीजें अगर किसी को आप दान देते हैं, खिलाते हैं, पिलाते हैं, सेवा मिलाते हैं तो बहुत लाभ होगा। सफेद वस्त्र धारण करने से भी बहुत लाभ होता है।
पंडित जी, आपने जिक्र किया चंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए, मन के लिए आपने कहा निगेटिविटी ना सोचे, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जिनके मन में पूरे टाइम निगेटिव जो चीजें हैं वो चलती रहती है, वो चाहते हैं कि वो चीजें ना आए लेकिन उसके बाद भी वो हावी होती हैं, उसको दूर करने का उपाय बताएं।
सबसे बड़ा है कि आपका लक्ष्य कमजोर है, आप निश्चित कर लीजिए, जैसे हमको कहीं जाना है, हमने टारगेट तय कर लिया, अब मुझे जाना है। इसी प्रकार से एक न-, अगर आपके अंदर निगेटिविटी नहीं जा रही तो आपको एक नशे की तरह है, आप इससे नशा मुक्त होइए, यानी अपने मन को हर हाल में निश्चित, जो आप चाहते हैं कि मैं निगेटिविटी से दूर रहूं, तो आप समझिए आग भी लगी हो ना, आप भूल जाइए आपका कुछ जलेगा। आप ये सोचिए कि जितना जलेगा उससे ज्यादा मैं पा लूंगा, कमा लूंगा, बना लूंगा। बस ये धारणा ही आपको मन की पीड़ा से उबार देगी। और इसके लिए सबसे सरल उपाय है, आपका कुछ नहीं लगेगा। जब आपका नुकसान तो हो ही रहा, नेगेटिव सोच रहे हैं तो नुकसान हो रहा, तो आप आंख बंद करके और मेडिटेशन करिए। पूरी आंख मत बंद करिए, नहीं तो आप सो जाएंगे। आधी आंख बंद करके भगवान शिव का ध्यान करिए, ओम नमः शिवाय। अति सरल उपाय है, पांच मिनट मेडिटेशन करेंगे, आपकी ऑरा चेंज हो जाएगी।
बिल्कुल, ये छोटा सा सरल उपाय है तो हर कोई कर सकता है जो भी मानसिक रूप से परेशान हो रहा है। पंडित जी, अब चूंकि मंगल का जिक्र हम कर रहे थे और आपने कहा था खैर की समिधा यानी खैर की लकड़ी से हवन किया जाए तो यश और बढ़ता है। मंगल के लिए किस तरह से उपाय है? खैर की लकड़ी तो है ही, लेकिन इसके अलावा भी किस तरह से प्रसन्न करें?
मंगल का सरल उपाय है, मंगल भूमि के स्वामी है। सबसे पहले अति सरल है कि आप बिना खर्च के शांति चाहते हैं तो रोज धरती को साष्टांग लेटकर प्रणाम कर लें और इस धरती के एहसान का आप भावना उसके प्रति व्यक्त कर दें कि माँ धरती आपके लिए पृथ्वी माता ने बहुत उपकार किए हैं, हमारा जीवन का मूल आधार धरती है, तो इनका धन्यवाद कर दें। बहुत सरल। दूसरा है गाय के पीठ में, हम्प में अपना हाथ रखें, उनको गाय को सहलाएं, ये मुफ्त के उपाय हैं। तीसरा है रक्त चंदन, माथे में लाल टीका लगाएं, इससे बहुत अच्छा होगा। माँ को बिल्कुल भी पीड़ा ना दें। माँ मातृभूमि और आपका कोई भी सुख हो या पत्नी या स्त्री, इनको अगर आप डांटेंगे नहीं, गलत शब्द नहीं बोलेंगे तो ये भी मंगल पूजा है और आपका सब प्रकार से सौमांगल्य होगा। साथ में पानी ज्यादा पिएं क्योंकि ब्लड से रिलेट है मंगल, खून से सीधे संबंध है, रक्त से। तो जब आप पानी पिएंगे तो ब्लड सर्कुलेशन सही रहेगा, ना तो ज्यादा ठंडा और ना तो ज्यादा गर्म, इससे मंगल की शांति होगी। खैर की लकड़ी विशेष रूप से लाभप्रद है क्योंकि मंगल रक्त कलर होता है उसका, और जब आप मंगल ग्रह का हवन करते हैं घी मिला करके गाय के घी से, तो आपको तुरंत मंगल से रिलेटेड जो भी और आप बनती है अकॉर्डिंग your horoscope Kundali के, वो बिल्कुल न्यूट्रल हो जाता है और आपके लिए आपकी जो पॉजिटिविटियां हैं वो एक्टिव हो जाती हैं। और नेचुरल हम जो कुछ भी पाते हैं धन कमाने के लिए, इससे धन की वृद्धि होती है। जी
तो बिल्कुल ये तमाम वो उपाय बताए हैं पंडित जी ने। धरती को प्रणाम करना है, माँ को हमेशा खुश रखना है, गायत्री जो गाय की पीठ है उस पर भी आप सहला सकते हैं और या फिर रक्त चंदन का टीका जो है वो आप लगा सकते हैं। तमाम उपाय हैं मंगल को मजबूत करने के। पंडित जी अब हम और आपसे चर्चा करेंगे, लेकिन हमारे साथ कोरबा से अर्चना जी जुड़ गई हैं। अर्चना जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल पूछने से पहले जन्मतिथि, समय और स्थान बताइए।
जी प्रणाम पंडित जी, मेरा नाम अर्चना जी मेरा नाम अर्चना खुटे है।
बहुत शुभ आशीर्वाद।
मेरा जन्म 8 जून 2003 को साढ़े
8 जून 2003 जी समय बताइए।
सुबह साढ़े आठ बजे,
जी और स्थान?
कोरबा छत्तीसगढ़।
जी अब सवाल पूछिए, क्या जानना है आपको?
जी मुझे अपने करियर के बारे में जानना है। मैं नीट चार बार दी हूँ लेकिन मेरा कुछ नहीं उसमें हुआ, तो अब मैं आगे क्या करूँ अपने जीवन में सफल होने के लिए?
जी पंडित जी।
ओके, आप की कुंडली बहुत अच्छी है। सबसे पहले तो आप अपना मोरल डाउन ना करें, कॉन्फिडेंस मतलब लूज हो जाता है, डर डर करके आप तैयारी करती हैं तो बिल्कुल ना करें, कॉन्फिडेंटली करें। और ये बात भी सही है कि नीट की तैयारी आप करके अगर मेडिकल क्षेत्र में जाती हैं थोड़ा सा चांस कम है। अगर आप यही दूसरा सब्जेक्ट चुने, इंजीनियरिंग वगैरह चुनते या कंप्यूटर साइंस वगैरह चुनते तो बल्कि इस फील्ड में आप जा सकते थे। लेकिन एक चीज़ आपकी कुंडली में विशेष बहुत अच्छी है कि अगर आप निश्चय कर लेंगी कि नहीं मुझे तो ये करना है तो आपकी पत्रिका में वो भी सुलभ होगा। लेकिन साथ में गुरु की कृपा होना बहुत ज़रूरी है। गुरुवार को आप केला बिल्कुल भी ना खाएं और हो सके तो गुरुवार को पांच केला किसी को, गाय को, ब्राह्मण को या गरीब को दें, इससे आपको बहुत लाभ होगा। और अभी इस समय मंगल की महादशा चल रही है और कुंडली में मंगल बहुत कमजोर है और कुंडली में मंगल अर्निंग प्लेस में है, तो आप एक मूंगा पहन लीजिए, तांबे में या पंचधातु में या चांदी में, जो सरल हो आपको, तो मूंगा पहन लेंगे तीन कैरेट के आसपास, तो आपको अतिशीघ्र रिजल्ट मिलेगा। और जब भी इस बार याद रख लीजिए नीट की तैयारी करेंगी तो हमने अभी कहा कुंडली में योग कम है तो भी आपको लाभ मिलेगा, आपकी पत्रिका ऐसा कहती है।
बिल्कुल, तो निराश ना हो, परेशान ना हो, चार बार क्या आप एक बार और प्रयास कीजिए, निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। और मंगल का पंडित जी ने जिक्र किया, मंगल के वो उपाय भी आप सुन रही थी, क्या कुछ और छोटे छोटे उपाय हैं वो आप करेंगे तो निश्चित रूप से लाभ होगा। पंडित जी विवेक जी हमारे साथ जुड़ गए हैं कांकेर से, बहुत बहुत स्वागत है विवेक जी आपका। सवाल पूछने से पहले जन्मतिथि, समय और स्थान बताइए।
जी पंडित जी नमस्कार।
बहुत आशीर्वाद।
जी मेरा जन्म तेरह मार्च उन्नीस सौ छियासी को शाम पाँच पंद्रह को धमतरी में हुआ।
तेरह मार्च 1986, समय बताइए।
जी, शाम पाँच पंद्रह धमतरी में हुआ है।
जी, स्थान है धमतरी, सवाल पूछिए, क्या जानना है आपको?
जी, क्या मेरी सरकारी नौकरी लगेगी कि नहीं, या और मुझे टिम्बर व्यवसाय में लाभ प्राप्त होगा कि नहीं, मुझे व्यवसाय करना चाहिए कि नहीं, क्या कोई उपाय बताइए महाराज जी।
जी पंडित जी।
पत्रिका में तो देखिए गवर्नमेंट जॉब के चांस बहुत कम हैं, तो आप इसको ये ना समझें, निराश ना हो। कई बार हम जब लोगों को बोलते हैं तो वो बोलते हैं हमें पंडित जी ने निराश कर दिया या निगेटिव कुछ बोल दिया, पर अब आपका प्रश्न ही है तो मुझे उत्तर देना आवश्यक है। तो आपकी पत्रिका में चूंकि ऐसा योग नहीं मिलता है, बनता है, और उसके कई रीजंस हैं, व्यवस्थाओं का भी एक बड़ा दोष है इसमें। तो आप अगर व्यापार की तरफ जाते हैं तो बहुत अच्छा है, विशेष करके खाने पीने से संबंधित कोई चीज़ों का ट्रेडिंग करें तो ये आपके लिए काफ़ी लाभप्रद होगा। और खेती से संबंधित भी यदि आप कुछ करेंगे, कोई भी व्यापार उद्यम, तो इससे भी आपको बहुत लाभ होगा।
बिल्कुल, यानी खेती किसानी या फिर होटल मैनेजमेंट से संबंधित जो कोर्सेज हैं वो किए जा सकते हैं। पंडित जी, योगिता जी हमारे साथ जुड़ गए हैं रायपुर से। स्वागत है आपका योगिता जी। सवाल पूछने से पहले जन्मतिथि, समय और स्थान बताइए।
हम्म, प्रणाम पंडित जी।
शुभ आशीर्वाद।
मेरे बेटे का डेट ऑफ बर्थ है चौदह बारह अंठानवे।
चौदह बारह अंठानवे, समय बताइए।
जी, समय है तेरह की रात एक बज के चालीस मिनट।
एक बज के चालीस मिनट और स्थान बताइए।
स्थान राजनांदगांव।
जी, सवाल पूछिए, क्या जानना है आपको?
आ, समय
ये मेरा बेटा कम
समय एक बज के चालीस मिनट, मध्यरात्रि।
समय क्षमा।
तेरह की रात।
जी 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 जी
मध्यरात्रि जी।
जी।
सवाल पूछिए।
जी, मेरा बेटा कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो उसको सफलता मिलेगी? सेट नेट का कर रहा है तो प्रोफेसर बन सकेगा?
जी।
जी।
ये पूछना है, कब तक बनेगा ये योग है?
आ, बच्चे को बोलिए तैयारी जारी रखें और बहुत जल्दी इनको योग मिलेगा जनवरी 2025 के बाद निश्चित तौर पर मिलेगा। इनको बताइए कि हर हाल में मिलेगा। इनको एक पन्ना पहना दीजिए आप छोटी अंगुली में, चांदी में, 3 से 5 कैरेट का। और आजकल पन्ना अच्छा नहीं मिलता है और क्रैक मार्केट मिलता है या बहुत लोग इसमें लूट मचा रखे हैं, तो क्षमा करिएगा, इसलिए आप ऑनेक्स नकली पन्ना पहना दीजिए तो भी इससे काम होगा। गणेश जी की पूजा अगर ये करें तो जल्दी सफलता इनको मिलेगी।
बिल्कुल, गणेश जी की पूजा करना, और गणेश जी को पंडित जी कहा भी जाता है कि दूर्वा अगर चढ़ा दिया जाए तो वो बहुत प्रसन्न हो जाते हैं।
जी जी।
हमारे साथ ओबीजी जी जुड़ चुके हैं आसाम से, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल पूछने से पहले जन्मतिथि, समय और स्थान बताइए। ओबीजीत जी, आप सुन पा रहे हैं?
हेलो हेलो,
जी जी बोलिए।
असम से। बारह मई दो हजार दस सुबह शाम को साढ़े दस बजे जन्म।
जी जी बताइए। जी
ए, मैं भविष्य के बारे में जानना चाहता हूँ मैम।
बिल्कुल, डेट ऑफ बर्थ बताइए।
बारह बारह मई ट्वेल्व मई two thousand ten two thousand ten
12 मई 2000 2010। जी, समय बताइए।
दस शाम को चार दस बजे चार दस।
साढ़े दस,
शाम को चार बजे।
चार बजे। जी, स्थान बताइए।
जी। भविष्य के बारे में जानना चाहता हूँ।
जी, आसाम क्या।
ठीक है
जी।
जी,
जी, बहुत अच्छा भविष्य है। चतुर्ग्रही राजयोग बनता है बच्चे के बच्चे की Kundali में, जो भी जातक है इनकी पत्रिका में, और शनि लग्न में बैठे हुए हैं, कन्या राशि का, मित्र राशि का, ये गाइड करेंगे इनको। अगर आप एडवोकेट हैं या जज हैं या इस तरह से न्याय से रिलेट कोई भी प्रोफेशन में जाने देंगे तो ये बहुत अच्छा इनके लिए रहेगा और जल्दी इनको रिजल्ट भी मिलेगा। इनको मेहनत जरूर करनी है, घर में डॉग बिल्कुल नहीं पालना है। अगर ये कोई भी डॉग है या हेन मुर्गी इत्यादि है, अगर ये पालते हैं तो इनका जो निगेटिव वाइब्रेशंस होगा ये इनको बहुत डिस्टर्ब करेगा, इनकी ऑरा अच्छी नहीं होती है। इसीलिए आप इनका परहेज करके और उपाय की तरफ जाएं, बहुत जल्दी लाभ मिलेगा।
तो निश्चित रूप से लाभ होगा। कोई भी पेट जो है वो नहीं पालना है, पंडित जी सलाह दे रहे हैं। पंडित जी, रेणु सिन्हा जी हमारे साथ जुड़ गए हैं बिहार से। बहुत बहुत स्वागत है रेणु जी आपका। सवाल पूछने से पहले जन्मतिथि, समय और स्थान। शायद संपर्क टूट गया। पंडित जी, अब हम राशिफल का जिक्र करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक छोटा सा उपाय जरूर हमारे दर्शकों को बताइए जो Navgrah Shanti के लिए हो।
Navgrah Shanti के लिए बहुत सरल और सहज उपाय है। सभी ग्रहों के मालिक सूर्य हैं, सूर्य जल सबको देना चाहिए, हर सनातनी को देना चाहिए। एवं सनातनी ही नहीं, अगर कोई भी अपने जीवन में कर्म को सुधारना चाहता है, कर्म का फल लेना चाहता है, सक्सेस लेना चाहता है, ग्रोथ लेना चाहता है, यश कीर्ति, नेम फेम, सब कुछ जो कुछ भी मिलेगा सूर्य ग्रह के द्वारा मिलेगा। सभी को सूर्य उपासना करनी चाहिए, सूर्य का सम्मान करना चाहिए। नेचर पूरा सूर्य से ही जागृत है, एक्टिव है, तो नेचर का सम्मान करने से भी सूर्य की शांति होती है। याद रखिए, सब लोग अपने घर के द्वार को जितना शुद्ध और पवित्र रखेंगे, जस्ट लाइक आपका मुख है उसी प्रकार से वो द्वार है, और द्वार को कभी भी अशुद्ध ना रखें और पांव से दरवाजे को ठोकर ना मारें, इससे भी Navgrah Shanti होती है।
जी जी बिल्कुल छोटा सा उपाय है।
जी,
और पंडित जी ये जरूर बताइए, कई बार होता है महानगर में जो लोग रहते हैं सुबह पाँच बजे से अपने घर से निकलते हैं, तो सूर्यदेव तो उस समय नहीं निकलते हैं, तो उस समय भी अगर सूर्यदेव को अर्घ दिया जाए तो वो किया जा सकता है?
और सरल उपाय जान लीजिए, आपके हाथ में एक रिंग फिंगर है और उसके नीचे ये जगह है सूर्य पर्वत, इस जगह को आप टच करके रखिए और ओम सूर्य देवाय नमः करके आप जप करिए, आपको इससे बहुत लाभ मिलेगा। जितना लाभ आपको अर्घ देने से मिलेगा, हवन करने से मिलेगा। ये आत्मा का कारक है, आपके हार्ट से जुड़ा हुआ ये प्लेस है, फ्री का और सहज उपाय है। तो इसको इस तरह अंगूठे से दबा लीजिए, ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्य नारायणाय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम दिवाकराय नमः, जो आपसे बन पड़े उसको आप बारह बार पढ़िए, इससे ही आपको सूर्य की कृपा मिलनी शुरू हो जाएगी।
बिल्कुल, तो ये सरल छोटा सा उपाय पंडित जी ने बताया है। और चलिए अब जिक्र कर लेते हैं राशिफल का, दर्शक इंतजार कर रहे हैं।
जी। मेष राशि, मेष राशि के जो जातक हैं उनके लिए आज उनके मित्रों का बहुत साथ मिलेगा, सहयोग मिलेगा और उनका लाभ लीजिए और जीवन को सुख और आनंदमय बिताइए। आपको बहुत अच्छा अनुकूल फेवरेबल फल प्राप्त होगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए है आर्थिक स्थितियों में सुधार होगा, अधिक सुधार होगा, ज्यादा धन के लाभ के योग बन रहे हैं। ये बहुत सुखद है आपके लिए और बहुत शुभ है। दिन का अधिक लाभ लेने के लिए गरीबों को कुछ दान अवश्य दें। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों के लिए है आज दाम्पत्य जीवन में और नजदीकियां बढ़ेंगी। अगर मन मुटाव रहा है तो दूर हो जाएगा। घर के कार्य में अत्यधिक व्यस्त रहेंगे। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए है आपका कोई सामान गुम हो सकता है तो सजग रहें और आर्थिक खर्च भी आपका बढ़ेगा, तो सोच समझ करके जीवन में निर्णय लें। आपका दिन बहुत शुभ होगा। सतर्कता ही सफलता का कारक है। से कर्क राशि, सिंह राशि, सिंह राशि आज बहुप्रतीक्षित कार्य आपका पूर्ण होगा। जो काफी दिनों से आपको लग रहा था नहीं पूरा हो रहा है या टल रहा है, उसका दिन आ चुका है, तो आज अब ये कार्य पूरा होगा। पारिवारिक लोगों को समय ना देने से थोड़ा घर के लोग नाराज रहेंगे, इसका विशेष ध्यान रखिए। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों के लिए है आज बिल्कुल भी किसी प्रकार का नशा ना करें, किसी भी प्रकार का, इससे भारी नुकसान हो सकता है। और नशा वैसे भी नाश का जड़ है, तो कई बार घर परिवार बर्बाद हो जाते हैं। बच्चों की आवश्यकता की पूर्ति में धन खर्च करें तो ज्यादा लाभ होगा। तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए है आज आप पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा ज़्यादा चिंतित हो सकते हैं, थोड़ा स्वाभाविक भी है, नेचर मौसम भी ऐसा है, तो सतर्कता रखिए और अपने बुद्धि कौशल से आप हर कार्य सॉल्व कर लेते हैं, ये आपकी विशेषता है और आज का दिन भी यही विशेष है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए है आज उद्यम व्यापार में लाभ के नए अवसर मिलेंगे और यात्रा भी कर सकते हैं। यह बहुत सुखद और सुकून भरा रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर के ध्यान दें। धनुराशि, आज आप सरकारी कार्यों में उलझ सकते हैं, हो सकता है कहीं आप जाएं तो आपसे कोई घूस इत्यादि मांग ले, इससे आप सतर्क रहें। आज के बाद सुविधा टेक्नोलॉजी का लाभ लें और अनैतिक कार्यों से बचें। मकर राशि, मकर राशि के जातकों के लिए है आज किसी से वाद विवाद हो सकता है, आप विजयी होंगे, लेकिन सबसे अच्छा है कि हम विवाद करें ही ना, तो ये और ज़्यादा सुखद होगा आपके लिए।
कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों के लिए है आज भूमि भवन से संबंधित कार्य पूर्ण होंगे। जिनका घर मकान नहीं बिक रहा था वो अच्छा योग है, बिकेगा, निकल जाएगा आपका कार्य। घर में हनुमान जी का ध्वज अवश्य लगाएं। मीन राशि, मीन राशि के जातकों के लिए आज बच्चों को, संतति को आशीर्वाद देना चाहिए, लेकिन अधिकार नहीं। आज के दिन तो विशेष करके जवाबदारी ना दें, नुकसान हो सकता है, क्योंकि बच्चे कई बार मनगढ़ंत चीजों में अपना धन व्यर्थ कर देते हैं। बच्चों के द्वारा नुकसान का योग बन रहा है, इसका विशेष ध्यान रखना ही होगा आपको। आप सबका दिन शुभ हो, यह मेरी शुभकामना है।
तो बिल्कुल पंडित जी से हम जान रहे थे आज का दिन आपका कैसे बीतने वाला है, क्या राशिफल थी, और पंडित जी ने बहुत छोटे-छोटे उपाय बताए हैं, वो भी आप कीजिए, निश्चित रूप से लाभ होगा। पंडित जी बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय देने के लिए, नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज के सितारों की चाल में बस इतना ही, और वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। लगातार खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। नमस्कार।